हरिओम फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल HARI OM HARE KRISHNA पर। सुना आप सबने ये शंख ध्वनि? ये शंख ध्वनि एक नए आरंभ की संकेत के लिए थी आप लोगों के लिए, जिसमें मैं आप लोगों के लिए एक नया गिफ्ट लेके आई हूँ। और वो गिफ्ट ये है कि आज से मैं हर एकादशी के पूर्व कोशिश करूँगी कि एकादशी व्रत का महात्म्य और उसके पूजा की विधि डाल दूँ, ताकि मेरे जो प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं, मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली, वो एकादशी के दिन तक प्रिपेयर हो जाए कि उन्हें भी इन एकादशी के व्रत का पालन करना है और एकादशी के दिन उन्हें क्या नहीं करना है। तो चलिए शुरू करते हैं कुछ एकादशी से संबंधित बातें। तो आप जानते हैं फ्रेंड्स कि जिस तरह से हमारे हिंदी मास के अकॉर्डिंग दो पक्ष होते हैं, एक महीने में एक कृष्ण पक्ष का, एक शुक्ल पक्ष का, तो दोनों पक्षों में एक एक एकादशी पड़ती है। तो इस तरह से एक वर्ष में हमारी कुल चौदह चौबीस एकादशियाँ हो जाती हैं। तो इस एकादशी के व्रत का बड़ा महात्म्य है। आप जानते हैं ये भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही प्यारा है और ऐसा कहा जाता है कि हम चाहे किसी भी व्रत से कुछ भी मांगते हैं, लेकिन हमें एकादशी व्रत करके भगवान से कुछ भी नहीं मांगना चाहिए। इस एकादशी के व्रत का फल हमें भगवान के श्री चरणों में अर्पित कर देना चाहिए ताकि हमें उनकी साध्य भक्ति प्राप्त हो। तो जैसा कि आप जानते हैं, ये आने वाली एकादशी जो पड़ रही है वो 9 मार्च को पड़ रही है, दिन मंगलवार को। तो इस एकादशी की कथा अगर हम बात करें तो कथा ऐसी है कि जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, जब भगवान रामचंद्र जी अपनी सेना, हनुमान जी, सुग्रीव सबके साथ समुद्र तट पर थे और वो तैयारी कर रहे थे कि समुद्र को लांघ कर लंका पहुँचे और सीता माता को लेकर आए रावण का वध करके, तो तभी वो बहुत चिंतित थे कि समुद्र को कैसे लांघा जाए। तभी उन्होंने बाल भक्त ऋषि मुनि की तपस्या की। तो ऋषि प्रकट हुए और ऋषि ने उन्हें बताया कि राम जी आप ऐसा कीजिए कि आप VIJAYA EKADASI आने वाली है जो फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी है, आप उस एकादशी का व्रत रखिए, आपको अपने मनचाहे वर की प्राप्ति होगी। तो राम जी ने वैसा ही किया, विधि पूर्वक एकादशी का व्रत रखा। वो विधि क्या थी? तो विधि इस प्रकार है कि आप कलश की स्थापना करें भगवान श्री कृष्ण को, या फिर अगर आपके पास विग्रह नहीं भी है तो भगवान विष्णु के प्रतिमा की पूजा करें। कुछ भी नहीं है आपके पास तो कोई परेशानी की बात नहीं है फ्रेंड्स, आप एक तुलसी दल ही अर्पित करके भगवान के चरणों में सच्चे भाव से प्रणाम कर ले तो भगवान वो भी श्रद्धा भाव से हमारा स्वीकार करते हैं। तो आप ऐसा करते हुए भगवान की पूजा करें और पूजा करने के बाद दिन भर व्रत रहें। कोशिश करें कि आप जल ना पिए, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता तो कम से कम आप फल खाएं और जल पिए। अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते तो इतना तो आपको करना ही चाहिए फ्रेंड्स कि एकादशी के दिन कम से कम आप अन्न का भोग ना लगाएं। उसमें से भी जो चावल होता है वो ज़्यादा विशेष है। आप एकादशी के दिन चावल नहीं खाना चाहिए, ना ही किसी को खिलाना चाहिए। तो इस तरह से आपको एकादशी का व्रत रखना है और अगले दिन आप भगवान जो भी अपने सामर्थ्य अनुसार है भगवान के श्री चरणों में भोग लगा के दान दे और अपने व्रत का पारण करें। इस तरह से आप एकादशी का व्रत कर सकते हैं। और जब राम जी ने भी ये व्रत इसी विधि अनुसार किया तो उन्हें भी मनचाहे वर की प्राप्ति हुई, अर्थात उन्हें समुद्र लांघने में सहायता हुई और वो जाकर के लंका में रावण का वध करके सीता माता को लेकर वापस लौट कर आए। तो ये थी एकादशी की कथा। तो इस तरह से इन छोटी-छोटी जानकारियों के साथ आप भी जुड़े रहिए कृष्णा से और देखते रहिए ये छोटे-मोटे टॉपिक। और फ्रेंड्स याद रहे, इन वीडियो को देखकर शेयर करना, लाइक करना एंड अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे इस तरह की कोई भी एक छोटी सी वीडियो लेकर, कोई भी एक टॉपिक लेकर। तब तक के लिए watch this video. Radhe Radhe, Hari Om friends and happy Vijaya Ekadashi. Thank you.